चलिए नेक्स्ट परमेश्वर बाबर ने क्वेश्चन पूचा है 8.23 पीम को मुझे बैक्टिरियल यूरिन इंफेक्शन हुआ है मैं सीफिरो और रिनाल का सिरप ले रही हूँ कब तक ठीक होगा यूरिन में जलन होती है परमेश्वर जी देखे अगर आप अगर जनरली मेरे पास कोई यूरिन इंफेक्शन का पेशन आता है तो उनको सबसे पहले तो मैं यूरिन कल्चर करने के लिए कहती हूँ उसमें पता चल जाता है कि कौन सा बैक्टिरिया का इंफेक्शन है जनरली हम लोग एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटिबाइटिक देते है मैं जनरली को ट्राइमॉक्साजोल जो होता है वो उनको देती हूँ डबल स्टेंथ का दिन में दो बार लेने के लिए और उसका साथ दिन का कोर्स करती हूँ उसके साथ साथ मैं पेशेंट को सिटाल नाम का जो सिरप है वो भी एडवाइस करती हूँ दो दो चमच 200 मिलीलीटर पानी में मिक्स करके शर्बत की तरह बना के दिन में 2-3 बार ले तो उससे उनको urine एकदम प्रॉपरली alkalinize हो जाती है और उसकी वज़े से जो urinary tract infection है वो completely flush out हो जाता है तो अगर आपकी डॉक्टर ने आपको सिफ्यूर हो दी है वो basically एक broad spectrum antibiotic है तो उन्होंने जो आपको recommend किया है वो आप लेते रही है मैंने आपको बताया कि मेरे clinical practice में मैं क्या करती हूँ मैं patient को इस तरह से manage करती हूँ मैं उनको co trimoxazol का double strength वाली tablet दिन में 2 बार देती हूँ 7 days के लिए और उसकी साथ साथ सिटाल का syrup मैं उनको prescribe करती हूँ for 10 days okay तो you just go as per your doctor's prescription तो अरते हैं किया मैं उनको करते हैं